नेक्स्ट पोर्शन स्टार्ट करते हैं। देखिए मैं जो क्विक रिवीजन में आपके साथ मैंने पहले फंक्शन डिस्कस किया, फिर लिमिट, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी। अब आज आगे करते हैं कैलकुलस में Differentiation. Differentiation का क्योंकि ये क्विक रिवीजन है, फॉर्मूले आपको ऑलरेडी पता होंगे, हम सीधे क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच पे जाएंगे और क्वेश्चन सॉल्विंग अप्रोच के साथ साथ मैं आपको जहां जहां ट्रिक्स लगेगी, जहां जहां लॉजिक्स लगेंगे, वो उनका भी रिवीजन करवाऊंगा। तो ये जो सेशंस हैं आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। अगर आपने कोई पिछले सेशन नहीं देखे तो जरूर देखिए। देखिए क्या क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, और किस तरह की मिस्टेक्स होती हैं वो जरूर बताऊंगा। Y equal to cot inverse under root 1 plus sin x plus root 1 minus sin x upon root 1 plus sin x minus root 1 minus sin x, where x belong to 0 to pi by 2, then dy by dx। ये एक काफी इंपॉर्टेंट लाइन है। हो सकता है यहां पर ऐसा लिखा हो, हाँ पाई बाई टू से पाई। मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूं कि आगे जाके जब क्वेश्चंस देखिए, आपका एग्जाम का क्वेश्चन है, पाई बाई टू से पाई भी हो सकता है और भी कुछ हो सकता है। तो जब इस तरह के क्वेश्चन आते हैं, इन्हें बोलते हैं हम कंसेप्चुअल क्वेश्चन। ये वो क्वेश्चन है जिनमें मिस्टेक के चांस होते हैं। आपसे इसमें मिस्टेक ना हो तो क्या करें, कैसे करना चाहिए इन क्वेश्चन को, वो बताता हूं। कुछ डायरेक्ट फॉर्मूले साथ में बताऊंगा, सारी चीजें अच्छे से नोट करते हुए चलेगा। जैसे यहां पर आप करना इसको मेंटली है, कैसे मेंटली सॉल्व कर सकते हैं वो चीज जरूर सीखोगे आप। कि वन प्लस साइन एक्स, पहले मैं आपको बता देता हूं क्या क्या याद होना चाहिए। जैसे वन प्लस साइन एक्स क्या होता है, cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर, ध्यान रखिएगा। और ऐसे ही वन माइनस साइन एक्स क्या होता है, cos x by two minus sine x by two का होल स्क्वायर। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो आपको समझानी है कि अगर कभी ऐसा लिखा हो under root one plus sine x तो क्या होता है, अगर कभी ऐसा लिखा हो under root one plus sine x तो आप एक चीज याद रखिएगा, आप ऐसा लिखते कॉस एक्स, आप क्या लिखते बेटा, cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर। अंडर रूट से कभी भी कोई क्वांटिटी निकले तो मैं आपको बोलूंगा आप ध्यान रखिएगा हमेशा वो मॉड होती है। जो कंसेप्ट आपको बताऊंगा वो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, समझना जरा। ऐसे ही अगर कभी under root one minus sine x हो तो ये आप इसको ऐसा लिखेंगे cos x by two minus sine x by two या साइन एक्स बाई टू, तो ये मिलेगा cos x by two minus sine x by two का मॉड। क्या मिलेगा, cos x by two minus of sine x by two का मॉड। अब इस मॉड का एक्सपांशन आपको सीखना है, सारा कंसेप्ट इस बात पे। कई बार क्या होता है कि जैसे मैं बोलूं मॉड ए माइनस बी क्या होता है, ये क्वेश्चन सिंपल है, पर केवल ये सेशंस आपको वो क्वेश्चन नहीं बताएंगे जो आए हुए एग्जाम में, बल्कि उन क्वेश्चन को भी हेल्प करेंगे जो कभी इस तरह से आपको चेंज किए जा सकते हैं, जहां पर आपसे मिस्टेक के चांस हैं। वो एक चीज जरूर आपको सीखनी है। देखिए मॉड ए माइनस बी क्या होता है, ए माइनस बी भी होता है if a greater than b, और बी माइनस ए भी होता है if a less than b. यानी मॉड से निकली quantity is always remember positive होती है।
ये एक चीज दिमाग में बिठा लें। तो जैसे अगर कभी, जैसे अगर कभी आपको ऐसा दिया हो कि x belong to, ध्यान दीजिएगा जो मैं बोल रहा हूं, जीरो से पाई बाई टू, तो यहां पर देखिए बाई टू हो गया, तो अगर मैं बाई टू कर दूं तो ऐसा लिख सकता था, देखिए हुआ कि नहीं। तो इसका मतलब जीरो से पाई बाई फोर में कॉस की वैल्यू कंपेयर टू साइन बड़ी होती है। इसका मतलब under root one minus sine x को आप पहले तो ऐसा ही लिखेंगे, इसके बाद ये ऐसा ही ओपन होगा, और अगर यही चीज मान लीजिए पाई बाई टू से पाई के बीच में होती तो बाई टू का डिवाइड होता, तो ये पाई बाई फोर से क्या होता, पाई बाई टू। अब पाई बाई फोर से पाई बाई टू में कंपेयर टू कॉस साइन बड़ा हो जाता है, तो यही की यही रिजल्ट कुछ ऐसा होता। यानी कितनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जिन पे कई बार ध्यान नहीं जाता और कॉम्पिटिटिव लेवल पे ये मिस्टेक हो जाती है। जब ये मिस्टेक हो जाती है, क्वेश्चन गलत हो जाता है, तो जो मिलने वाले नंबर है बोनस के वो भी चले जाते हैं, है ना, वो भी नंबर चले जाते हैं। पर यहां पर इस तरह से आपको ध्यान रखना है। तो जैसे ये nda में इस तरह का क्वेश्चन आया, क्या करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, ये तो खैर काफी सिंपल क्वेश्चन है, तो आपको ये छोटी-छोटी बातों पे बहुत ध्यान देना पड़ेगा, अदरवाइज आपकी मिस्टेक हो सकती है। तो यहां पर सिंपली हम क्या करेंगे, अब ये तो जीरो से पाई बाई टू है, तो यहां कोई दिक्कत नहीं है, इस क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर वो पाई बाई टू से पाई होता तो जरूर प्रॉब्लम हो जाती। तो अभी तो यहां पर आप डायरेक्टली लिख सकते थे कॉट इनवर्स, ये कितना होता, cos x by two plus sine x by two plus cos x by two minus sine x by two, yes और नो, अपॉन ये होता cos x by two plus sine x by two minus cos x by two minus sine x by two, ये रिजल्ट मिलता। अब इस रिजल्ट को अगर मैं ध्यान दूं तो इस रिजल्ट से मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये साइन से साइन कैंसिल, यहां पर कॉस से कॉस कैंसिल, ये फाइनली मिलेगा cot inverse cot x by two and then बचा कितना x बाई टू, तो Differentiation हो सकता है, मैंने ऑप्शन ऐसे लिख दिया, तो आंसर क्या आ गया वन बाई टू, यानी इसका Differentiation क्या हुआ वन बाई टू। बट अगर यही चीज पाई बाई टू से पाई के बीच में होती तो इसका answer plus one by two नहीं होता। ये भी ध्यान रखिएगा, नोट डाल लीजिएगा कि अगर यही क्वेश्चन मान लीजिए ऐसा होता, सपोज इस क्वेश्चन में अच्छा, आप क्या होता है, कोई भी वैल्यू रख के देख सकते हो। जैसे मान लो यहां पर जीरो से पाई बाई टू दिया है तो जीरो से पाई बाई फोर हो जाएगा, तो आप कोई भी जैसे थर्टी डिग्री रख लो, थर्टी पर मतलब सिक्सटी रखोगे, पर सिक्सटी पे क्या होगा, कॉस बड़ा होगा और साइन आ, क्या हो जाएगा, क्योंकि बाय टू हो जाएगा तो छोटा हो जाएगा, है ना। अब मान लो यही क्वेश्चन ऐसा होता, समझना, तो क्या होता, तो मैं इसको ऐसे नहीं लिखता, फिर मैं इसको ऐसा लिखता, cot inverse cos x by two plus sin x by two, yes और no, cot x by two plus sin x by two, but यहां पर हो जाता sin x by two minus, अभी वो भी बता देता हूं आपको कि ये प्लस क्यों रहेगा, sin x by two minus cos x by two upon cos x by two plus sin x by two minus of sin x by two minus cos x by two. अब क्या होता है, यहां पर cos से cos कैंसिल हो जाता, नीचे sin से sin हो जाता, तो ये मिलता cot inverse tan x by two. Tan x by two को आप लिखते फाइव टेन, ऐसा लिखते tan, sorry cot pi by two minus x by two, और ये ऐसा हो जाता pi by two minus x by two, and then अब Differentiation करते तो क्या होता, तो d y by d x equal to होता minus of one by two, right. यानी इसी एक क्वेश्चन का आंसर ऐसे भी चेंज हो सकता। अब जरा समझिए कि यहां पर क्या हुआ होगा जब आपने प्लस लिया होगा। कई बार यही चीजें समझ में नहीं आती और मिस्टेक हो जाती है। प्लस में क्या रहा होगा, देखिए जैसे under root one plus sine x है, आपने इसे ऐसा लिखा cos x by two plus, कभी भी कंफ्यूजन होना जो लिमिट दी उसको देख लिया करो। जैसे जीरो से पाई बाई टू में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी क्योंकि बाय फोर हो जाता है ना, बाय फोर हो जाता, दोनों ही पॉजिटिव होते हैं, इसलिए आप फट से अगर मान लो ऐसा दिया होता जीरो से पाई बाई टू, तो आप बिना किसी प्रॉब्लम के ऐसा लिख सकते थे। क्यों? क्योंकि जीरो से आप इसमें टू का डिवाइड करिए, जीरो से पाई बाई फोर में दोनों ही पॉजिटिव होते हैं, हमें ओवरऑल रिजल्ट से पॉजिटिव से मतलब है। अब आते हैं हम कि मान लो उसके आगे की बात करें, राइट, उसके आगे की बात करें मतलब अगर ये पाई बाई टू से पाई दिया होता तो क्या होता, मतलब अगर पाई बाई टू से पाई दिया होता तो क्या होता, तो ऑब्वियसली आप टू का डिवाइड करते पहले, तो ये हो जाता पाई बाई फोर से बोलो पाई बाई टू। अभी भी अगर ध्यान दे तो क्वाड्रेंट तो वन ही है, तो क्वाड्रेंट वन है, पाई बाई फोर से पाई बाई टू में दोनों ही पॉजिटिव होते हैं, इसलिए root one plus sine x को हम ऐसा की ऐसा ही लिखेंगे। दिमाग में क्वेश्चन आता है कि इसको मैंने क्यों बदला, तो वो मैं जरूर बता सकता हूं कि ऐसा क्यों लिखा, समझिएगा।
कि अगर मैं कोई एक एंगल सोचूं पाई बाई फोर से पाई बाई टू के बीच में, मतलब यहां पर इसको देखते हुए सोचना, मान लो आपका मन है कि x की जगह 120 डिग्री रखें, रखिए, जब यहां रखेंगे तो 120 बाई टू सिक्सटी हो जाएगा, तो ये क्या होगा बेटा रूट थ्री बाई टू, ये होगा one by two, overall result positive. अगर आप by mistake under root one minus sine x को ये लिख देते cos x by two minus sine x by two, तो ये रिजल्ट निगेटिव हो जाता और यहीं पर ये रॉन्ग हो जाता। ये इस क्वेश्चन का ब्यूटी था। और आप समझिए, जैसे nda में आया सीधा सीधा सिंपल आ गया, यही क्वेश्चन जेई में देना होता या किसी और एग्जाम में देना होता, कई बार इस तरह से रिजल्ट को यहाँ चेंज करते, इवन nda में भी किया जा सकता है। तो इनवर्स वाला जो क्वेश्चन कभी भी आए Differentiation में और साथ में लिमिट दी हो तो आपको डोमेन रेंज पर फोकस करना पड़ेगा, नहीं तो मिस्टेक के बहुत चांस है। नोट कर लो पहले इस क्वेश्चन को। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देखिए क्या है। थोड़े अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस हम करेंगे जिसमें आपकी कई सारी चीजें कवर भी होंगी और आपको समझ में भी आएगा। Differentiation of tan inverse root one plus x square minus one upon x with respect to tan inverse x. क्या करेंगे देखिए, जब भी कभी अभी तक आप जो करते थे ना नॉर्मली वो ये करते थे, differentiation of f x with respect to x, इसका मतलब होता था d y by d x f x. अब मैं बोल रहा हूं आपको differentiation of function with respect to g x, मतलब एफ एक्स का Differentiation जी एक्स के रिस्पेक्ट में। तो लॉजिकली मैं ये बोलना चाहता हूं आपसे, ये differentiation of f x with respect to g x. अब ये दिखने में अजीब लगता है, तो नॉर्मली हम इसको y मान लेते हैं और इसको t, यानी आपने एफ एक्स को मान लिया y और, और इसको मान लिया t, इसको मान लिया t। तो अब आपको क्या बताना है, dy by D T, जिसको आप ऐसा भी लिख सकते थे d y by d x upon d t by d x, यानी ये एक तरह से बिल्कुल वो फॉर्म है जो पैरामेट्रिक होती है। अच्छा, इसमें भी स्पेशली मैंने वो क्वेश्चन लिया है जो इनवर्स बेस्ड है। इनवर्स बेस्ड क्वेश्चन में हमेशा ट्रिक्स यूज कर सकते हो आप। जैसे यहां पर मैं इसको y ले लूंगा और इसको मैं t मान लेता हूं। अब दो अप्रोच हैं, एक कि मैं इसको अलग डिफरेंशिएट करूं, एक इसको अलग करूं, बट मैंने फिर बोला कि इनवर्स वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा केयरफुल रहना है, स्पेशली फॉर इनवर्स। इनवर्स वाले क्वेश्चन में क्या होता है कि कई बार इनवर्स के कंसेप्ट लग जाते हैं। जैसे कभी भी याद रखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर हो तो एक्स की जगह टेन थीटा पुट करना चाहिए, वन माइनस एक्स स्क्वायर हो तो एक्स की जगह साइन थीटा, ये स्टैंडर्ड सब्स्टिट्यूशन कहलाते हैं। एक्स स्क्वायर माइनस वन हो तो एक्स की जगह सेक थीटा पुट करना चाहिए। जैसे a square plus x square हो तो x equal to a tan theta, A square minus x square हो तो x की जगह a sine theta, x square minus a square हो तो x की जगह a sec theta. Standard substitution है। तो अगर हम यहां से ध्यान दें तो x की वैल्यू हम चाहें तो टेन टी लिख सकते हैं। तो ये जो क्वेश्चन था x की जगह टेन टी लिख दो तो y इक्वल टू टी बन जाएगा, तो हम directly dy by D T निकाल सकते हैं ना। जब हम directly dy by D T निकाल सकते हैं तो हम क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेटेड क्यों करें, है ना, कोई जरूरत ही नहीं है क्वेश्चन को कॉम्प्लिकेटेड करने की। तो क्या करेंगे, देखिए आप सिंपली देखिए आपने ये लिखा है y equal to tan inverse under root one plus tan square t, t का x का वैल्यू डालना है, minus of one upon tan t, ये हो जाएगा tan inverse sec t minus one upon tan t. Sine cos में चेंज करें तो one minus cos t upon sine t upon cos t. Step समझाने के लिए लिख रहा हूं, आप डायरेक्ट इसके बाद फॉर्मूला लगा सकते हैं, डायरेक्ट लगा सकते हैं। ये हाफ एंगल, ये भी हाफ एंगल, तो ये बनेगा टेन टी बाई टू, यानी वन बाई टू आंसर आ गया। बाकी आप स्टेप वाइज बता देता हूं, करना मेंटली था आपको। Two sine square t by two upon two sine t by two cos t by two. Two से टू कैंसिल, एक साइन से एक साइन कैंसिल, तो tan inverse tan t by two and this is t by two. अब देखो आपको निकालना तो d y by d t ही था, तो सीधा वन बाई टू आ गया। एक अप्रोच ये हुई, एक बच्चा इसको अलग डिफ्रेंशिएट कर सकता है, इसको अलग, और फिर रेशो ले, पर उसमें टाइम बढ़ जाता है। पर कई बार अगर क्वेश्चन ही अलग हो तो अलग बात है। मान लो क्वेश्चन ऐसा हो कि आप ऐसा कर ही नहीं पा रहे हैं, इज डिफरेंट थिंग, अदरवाइज ये ही अप्रोच इनवर्स में नॉर्मली ऐसा हो जाता है, अदरवाइज आपको अलग अलग करना पड़ता है। मान लो एक एग्जांपल कि ऐसा होता कि find differentiation of log sin x plus cos x with respect to, मान लो ऐसा होता टेन एक्स, तो इसमें थोड़ी उलझना है हमको। क्या करते हैं हम, सीधा सीधा इसको मानते y, इसको मानते t, और आपको निकालना था dy by D T. हाँ मेंटली अभी भी कर सकते थे, ये न्यूमरेटर में वो डिनोमिनेटर में, ये आएगा one upon sine x plus cos x into differentiation of this upon sec square x. क्या किया मैंने, समझना समझना क्या किया मैंने, आपने सिंपली यहां पर यहां पर सिंपली ये लिखा है cos x minus sine x upon sec square x into sine x plus cos x. आप वैसे करते तो क्या करते, इससे निकालते d y by d x इससे निकालते d t by d x, और आपको निकालना होता है dy by D T, जो होता है dy by d x upon d t by d x. बस, तो ये वाला न्यूमरेटर में और दिस फंक्शन इज डिनोमिनेटर। इस तरह से इसको सॉल्व करते हैं। तो एक एक टाइप्स हम छोटी छोटी कवर करेंगे, पर आपको काफी सारा आइडिया मिलेगा। ये जो क्विक रिवीजन सेशंस हैं ये बहुत हेल्प करने वाले हैं, और इसमें केवल ऐसा नहीं कि अगर लिमिट का एक सेशन है तो एक ही में होगा, धीरे धीरे ऐसे छोटे छोटे टर्म में रिवाइज करेंगे, आपका टाइम भी सेव होगा और आपको नई कंसेप्ट भी बनेगा, आपकी नई अप्रोच भी डेवलप होगी। नोट कर लीजिए क्वेश्चन को। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कहां मिस्टेक होगी वो भी बताता हूं। देखिए, x equal to a into cos theta plus sin theta, y equal to a into sin theta minus theta cos theta, then dy by dx आपसे पूछा है। अब dy by dx तो बहुत इजी निकाल लोगे, पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है d two y, d two y by d x square. एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखिए, देखिए पैरामेट्रिक फंक्शन है, अभी मैंने फंक्शन ऑफ फंक्शन का एक क्वेश्चन बताया था, उसी तरह का मैं बोल रहा हूं ना, कम वैरायटी में कम क्वेश्चन के थ्रू भी कैसे अच्छे से रिवीजन किया जा सकता है, ये चीज जरूर आप इन सेशन में सीखोगे। अब देखिए यहां पर याद करें तो dy by D x क्या होता है, हम ऐसा भी लिख सकते हैं dy by d theta upon d x by d theta, yes और नो। तो मैं इसको आपको समझाने के लिए, वैसे आप डायरेक्ट करना, इसका न्यूमरेटर में आएगा और इसका डिनोमिनेटर में, पर अभी मैं कुछ रीजन से समझाने के लिए डी एक्स वाई जब डी थीटा किया तो a minus sine theta plus sine theta plus theta cos theta, यानी आप देखें तो आपको एक तरह से a into theta cos theta मिला, यस और नो। ये साइन से साइन कैंसिल, इसको इक्वेशन वन देके छोड़ दिया। सिमिलरली इसको डिफरेंशिएट किया, बताओ इसका Differentiation क्या होगा, जब d y by d theta पे जाएंगे आप तो ए इंटू क्या आएगा, cos theta minus cos theta minus theta वैसे ही रहेगा into sine theta but plus का हो जाएगा, मिलेगा a into theta sine theta. तो जब आपसे dy by D x पूछें तो, तो आप एक बार में बोल दोगे dy by d theta upon d x by d theta, यानी a theta sine theta upon a theta cos theta, ये कैंसिल, तो ये मिल गया टेन थीटा। यानी पहला पार्ट कंप्लीट हो गया और इसका आंसर ये हो गया। इसके लिए बताया ही नहीं था, ये क्वेश्चन क्यों बताया और एग्जाम में आप क्या मिस्टेक करोगे ये बताऊंगा मैं यहां पर। अब सुनिए, आपके पास ये तो आ गया dy by d थी एक्स कितना, टेन थीटा। अब जब सेकंड Differentiation करते हैं, बहुत ही कॉमन मिस्टेक है, आप फट से लिखते हो d two y by d x square और यहां टेन थीटा को लिखते हो सेक स्क्वायर थीटा। देखो मैंने इसलिए ऑप्शन भी लिखे हैं, इसका ये ऑप्शन ये दिया हुआ है। एग्जाम में हमें कोई करेक्ट करने वाला नहीं होता, पक्की बात है एग्जाम में ये मिस्टेक होने वाली है। अक्सर जो मिस्टेक होती है उसका ऑप्शन ए मिलता है।
क्या हुआ, आपने क्या मिस्टेक करी कि आपने विथ रिस्पेक्ट टू एक्स किया, पर यहां थीटा हुआ पर आपका ध्यान नहीं गया, आपका ध्यान नहीं गया और ये मिस्टेक हो गई। तो ये कॉमन मिस्टेक है पैरामेट्रिक फंक्शन के सेकंड डेरिवेटिव पे। तो रिमेंबर, जब भी पैरामेट्रिक फंक्शन का सेकंड डेरिवेटिव आए तो मेरा ये सेशन आपको एकदम से ध्यान आ जाना चाहिए, आपकी एकदम से लाइट जल जाना चाहिए कि यहां मिस्टेक होगी ही होगी। तो क्या करेंगे, तो सुनिए, यहां पर क्या था कि जब आपने dy by D x दोनों तरफ किया तो यहां पर भी dy by D x ही आया है ना, पर थीटा था तो ये तो ठीक है, बट यहां पर हुआ sec square theta into d theta by d x. बस यही चीज भूलते हैं और कुछ नहीं, और इसीलिए मैंने अलग अलग समझाया। यहां पर dx by d theta इसका रेसिप्रोकल हमारे पास है, तो यहां लिख सकते हो आप सेक स्क्वायर थीटा इंटू इसका रेसिप्रोकल यानी one upon a theta cos theta, या फाइनली हम ऐसा भी बोल सकते हैं sec cube theta upon a theta. देखिए जरा, sec cube theta upon a theta भी एक ऑप्शन है। यानी इस क्वेश्चन का अगर आप सेकंड डेरिवेटिव चाहो तो मैं आपको अभी बोल रहा हूं बिना डिफरेंशिएट करे याद रखो कि सेकंड डेरिवेटिव में ए जरूर आता, इस ऑप्शन में ए नहीं था, इसमें ए नहीं था, ये दो तो कभी हो ही नहीं सकते थे, यही होता है। अब ना ने इसलिए करके देखना पड़ा, अदरवाइज नहीं भी करते तो चलता। ये होता है कंसेप्ट के साथ पढ़ना। इतना स्ट्रांग कंसेप्ट रखो, फालतू इधर उधर मत भागो, कंफ्यूज मत हो, बहुत ही अच्छे से कंसेप्ट बना के लॉजिकल तरीके से पढ़ाई करो, आपको उसके एकदम अलग रिजल्ट दिखेंगे, राइट। नोट करिए। तो ये एक तरीका था जो आप भूल सकते थे, आप मतलब बिना करे बता सकते थे। जो कॉमन मिस्टेक थी इस क्वेश्चन में वो यही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, dy by dx one plus x square plus x power four upon one plus x plus x square equal to ax plus b, then the value of a and b।
नोट कर लीजिए।
इससे टू क्वेश्चन रिलेटेड थे, इसमें एक में a फाइंड करना था, एक में b। देख के हो सकता है आपको क्लिक कर जाए, हो सकता है आप लॉन्ग कर दें। सबसे पहले तो ये एक चीज ये बताती है कि जिस भी फंक्शन का Differentiation हुआ होगा, पक्की बात है कि वो कुछ इस फॉर्म में ज्यादा से ज्यादा रहा होगा, क्योंकि इसका होता है टू ए एक्स प्लस बी, वो जीरो, मतलब एक्स मिला है और कांस्टेंट टर्म है ही नहीं, और इसका बी मिला है। इसका मतलब ये हुआ कि ये इसको डिवाइड कर देना चाहिए। अगर हम इसका डायरेक्ट डिवीजन फॉर्मूला लगा दें तो जो क्वेश्चन 10 सेकंड में हो सकता था, हार्डली 10 टू 20 सेकंड, उस क्वेश्चन को आप 2-3 मिनट लगा सकते हो और उसके बाद भी सही आंसर नहीं मिलेगा। तो ये देखते ही क्लिक कर जाना चाहिए था कि क्या इंपॉर्टेंट चीज है। तो इसमें करना यह था कि आप इसका डिवीजन ऑफ पॉलिनोमियल से बहुत स्पीड में क्वेश्चन कर सकते थे।
राइट। यानी आपने X स्क्वायर से डिवाइड किया तो x four plus x cube plus x square, ये माइनस किया तो ये कैंसिल, ये भी cancel, minus x cube plus one, minus x से डिवाइड कर दिया तो देखिए माइनस ऑफ X क्यूब, जो साइन यहाँ होता है वही रहना चाहिए, minus x square minus x plus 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 ये कैंसिल, देखिए क्या मिला, x square plus x plus one plus one से डिवाइड कर दीजिए, ये कंप्लीटली कैंसिल। यानी लॉजिकली ऐसा अगर सिक्सटीन बाय फोर लिखा तो आप फोर लिख सकते हैं, वही कंसेप्ट है यहां पर भी। तो आपको एक्चुअल में ये क्वेश्चन ऐसा हुआ कि आपको केवल इसको डिफरेंशिएट करने को बोला है, डायरेक्ट कर सकते हैं two x minus one and this equal to a x plus b, तो a equal to two, b equal to minus one. तो आप सबको मैं एक ही बात बोलूंगा, बहुत अच्छे से पढ़ाई करिए, कंसेप्ट बनाइए, एक बेस बुक सॉल्व करिए और कई बार उसको करिए, आप धीरे-धीरे देखेंगे कि आपको खुद भी ट्रिक समझ में आने लगेंगी। नोट कर लीजिए क्वेश्चन।